नेक्स्ट हम लोग टाइप ऑफ रिलेशन में जो डिफाइन करते हैं ये होता है हमारा Identity Relation. ठीक है, Identity Relation. तो अगर किसी सेट ए पे आप Identity Relation अगर डिफाइन कर रहे हैं तो उसको कई बार इस तरीके से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, आई ऑफ ए, यानी we are defining an Identity Relation on set A. ठीक है, इसका अगर हम डेफिनेशन लिखना चाहें तो डेफिनेशन कुछ ऐसा हो जाएगा कि let a, let A be a non empty set, non empty set, then I A is called Identity Relation, Identity Relation on A if every element, every element of A is related, is related to itself only, itself only. सिर्फ अगर खुद से ही रिलेटेड हो तो ऐसे रिलेशन को हम लोग क्या कहते हैं, Identity Relation कहते हैं। अगर हम इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना चाहें तो कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि आई ए जो हमारा Identity Relation जो होगा ये हमेशा हमारा इस तरीके से होगा कि आपके पास एलिमेंट जो होना चाहिए वो ए कॉमा ए टाइप का ही एलिमेंट होना चाहिए आपके सेट में for all A belonging to A. ठीक है, जैसे एक एग्जाम्पल लेके मैं समझाता हूं आपको कि लेट अस से हमारे पास मान लीजिए एक सेट ए दिया हुआ है जिसमें एलिमेंट्स हैं हमारे पास वन, टू, थ्री और फोर, और इस पे अगर हम Identity Relation बनाएं, ठीक है, अगर इस सेट पे हम Identity Relation लिखें इस सेट के करस्पॉन्डिंग, तो हमारा Identity Relation हो जाएगा one comma one, two comma two, three comma three and four comma four. ठीक है, तो ये जो रिलेशन हुआ हमारा ये क्या हो जाएगा, Identity Relation. यहां ध्यान दीजिए कि every element is related to itself only. ठीक है, सिर्फ और सिर्फ यही चार एलिमेंट होने चाहिए। अगर मान लीजिए आपके पास कोई रिलेशन इस तरीके से दिया हुआ है, लेट अस से कि एक रिलेशन हमने इसी सेट पे बनाया आर इज इक्वल टू, और जिसमें एलिमेंट्स रखे हमने one comma one, two comma two, three comma three फोर कॉमा फोर और साथ में मान लीजिए हमने एक वन कॉमा फोर भी रखा, ठीक है। तो क्या यहाँ पे आर एक Identity Relation होगा? तो नहीं, R is not an Identity Relation, क्योंकि बात हुई थी Identity Relation की तो हमने ये डेफिनेशन में देखा था कि every element of A should be related to itself only, ठीक है, सिर्फ खुद से ही रिलेटेड होना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग क्लियरली कह सकते हैं कि this will imply R is not an Identity Relation, ठीक है। आर हमारा जो होगा वो Identity Relation नहीं होगा, ठीक है। तो यानी आपको ये ध्यान में रखना है कि Identity Relation में जो एलिमेंट होंगे वो ए कॉमा ए टाइप के ही होने चाहिए and for each element of set A, ठीक है।